नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। देखिए अभी एटीन्थ एनुअल समिट हुआ है इंडिया और रशिया के बीच में, तो उससे रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट फैक्ट है वो मैं आपको इसमें बता देता हूँ और बहुत इंपॉर्टेंट summary है, ये एग्जाम में आ सकती है ज़रूर, यूपीएससी और इवन स्टेट पीसीएस में। मेन मेन पॉइंट बताता हूँ। सबसे पहले तो ये क्वेश्चन आ सकता है कि जो अभी एनुअल इंडिया रशिया का समिट हुआ है वो कौन सा नंबर का था, तो वो था एटीन्थ नंबर का, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन ये हो सकता है कि जो ये समिट है eighteenth annual India Russia summit, ये कहाँ पे हुआ था, सेंट पीटर, पीटर्सबर्ग में। और एक क्वेश्चन और हो सकता है कि Saint Petersburg जो डिक्लेरेशन अभी पास हुआ है वो किससे रिलेटेड है, तो वो किससे रिलेटेड है, एनुअल इंडिया रशिया समिट से। कुछ और टर्म आए हैं इसमें, जैसे एक आया है EEU, यानी कि eurasian economic union. यूरेशियन मतलब यूरोप प्लस रशिया और प्लस इकोनॉमिक यूनियन। इसके पाँच मेंबर्स होते हैं, पाँच मेंबर्स हैं इसमें, और इस समय इनको, इनके पाँच मेंबर्स को याद करने की ट्रिक है B A R K K, BARK. B से हो गया बेलारूस, ए से आर्मेनिया, आर से रशिया, के से कजाकिस्तान, के से किर्गिस्तान। तो ये आप याद रखिएगा कि जो EEU यूनियन है यानी कि यूरे-, eurasian economic union, उसके, उसके जो मेंबर्स हैं वो उनका क्या ट्रिक है, B A R K K, BARK यानी कि बेलारूस, आर्मेनिया, रशिया, कजाकिस्तान और किर्गिस्तान। उसमें देखिए जो एटीन्थ एनुअल समिट हुआ है Saint Petersburg में हुआ है, जिसमें ये Saint Petersburg declaration भी आया है, साइन हुआ है। तो ये भी आप याद रखिएगा ये किससे रिलेटेड है, इंडिया और रशिया से। इंडिया और रशिया के बीच में जो डिप्लोमेटिक रिलेशन है उसके सत्तर साल हुए हैं, ये भी एक इंपॉर्टेंट बात है। तो ये भी पूछा जा सकता है कि अभी इंडिया और रशिया के बीच में जो डिप्लोमेटिक रिलेशंस थे उनके कितने साल हो गए हैं, ठीक है। तो ये याद रखिएगा आप, इनके हो गए हैं कितने, सत्तर साल हो गए हैं। और दूसरी बात यह कि इंडिया और रशिया के बीच में इंडिया मतलब रशिया को माना जाता है इंडिया का नेचुरल अलाई, मतलब इसने हमेशा, रशिया ने हमारा हमेशा साथ दिया। इवन 1971 के जब वॉर में भी यूएस और यूके की तरफ से पाकिस्तान का सपोर्ट किया जा रहा था, तब भी रशिया ने हमको साथ दिया था। और इसीलिए प्रधानमंत्री मोदी जी ने जो ये रिलेशन थे उनको कैसे किया है कि संस्कृति से लेके सुरक्षा तक, मतलब कल्चरल से ले, कल्चर से लेके डिफेंस तक। और अगर आप देखें इसमें तो इंडिया, अगर आप देखें तो 2012 से लेके 2016 तक की एक रिपोर्ट आई थी, उसमें ये बोला गया था कि रशिया अभी भी इंडिया का लार्जेस्ट इंपोर्टर है। मतलब रशिया इंडिया जो इंपोर्ट करता है वो जितना भी डिफेंस का इक्विपमेंट इंपोर्ट करता है उसमें से रशिया से 68% करता है। तो रशिया अभी भी हमारा सबसे largest defence partner है लास्ट के जो पाँच सालों में 2012 से 16 में। और सेकंड नंबर पे है यूएस, जो 14% हमारा जितना भी डिफेंस का ये इंपोर्ट रहता है वो 14% अब यूएस से करते हैं। तो रशिया अभी भी मतलब हमारा 2012 से 2016 तक की जो रिपोर्ट थी सिप्री की, उसके हिसाब से इंडिया का जो सबसे मेजर defence partner है नंबर वन पे रशिया ही है, ये आप याद रखिएगा। नंबर टू पे है यूएस, नंबर थ्री पे है इसराइल।
तो इसीलिए फिर ये अब जब जो ये एटीन्थ एनुअल समिट हुआ है तो ये उसी की डायरेक्शन में है कि मतलब इंडिया किसी भी आ, किसी भी कंट्री की तरफ अलाइंड नहीं है। हम एक सभी कंट्रियों से बराबर बैलेंस रखते हैं और जो भी हमारी नेशनल जो ज़रूरतें हैं, हमारी जो सिक्योरिटी और सेफ्टी और स्ट्रेटजी वाइज, तो हम उसी हिसाब से सभी कंट्री से ये रिलेशन रखते हैं। उसके अलावा एक मोदी जी ने अनाउंसमेंट भी किया है कि कि एक रोड दिल्ली में बनाई जाएगी और उसका नाम किया जाएगा, रीनेम किया जाएगा अम्बेसडर अलेक्जेंडर कडानिन, जो कि माना गया है कि काफ़ी अच्छे फ्रेंड थे और जो अभी जिनकी डेथ हो गई है। उसके अलावा फिर और भी कई सारी चीज़ों में प्राइवेट इंडस्ट्रीज़ में ये सब पार्टिसिपेशन हो सकता है। पाँच एग्रीमेंट साइन किए हैं, तो ये कौन कौन से, न्यूक्लियर वाला तो कुडनकुलम वाला है ही, यूनिट पाँच और छः का, एनर्जी से है, रेलवे में है, जेम्स एंड ज्वेलरी में, ट्रेडिशनल नॉलेज में, कल्चरल एक्सचेंज में। तो ये सब कुछ चीज़ें हैं जो आपको याद रखनी चाहिए। उसके अलावा भी एक चीज़ है इसमें, जैसे ये आप इसमें देख सकते हैं पूरे कौन कौन से एग्रीमेंट किए हैं ये पाँच जो अभी साइन हुए हैं। पहला तो ये देखिए कल्चरल एक्सचेंज है कि मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर जो इंडिया की और मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर रशिया की, इनके बीच में हुआ। उसके अलावा एक जनरल फ्रेमवर्क एग्रीमेंट हुआ है <clears throat> कि कंस्ट्रक्शन किया जाएगा थर्ड स्टेज ये new Kudankulam nuclear power plant का, तो यूनिट फाइव और सिक्स बनेगी। उसके अलावा ये इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट से रिलेटेड एक ये हुआ है एमओयू। उसके अलावा ये और भी हुआ है कि एक कॉन्ट्रैक्ट हुआ रशियन रेलवे और मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के बीच में कि high speed service Nagpur Secunderabad station में कैसे इम्प्लीमेंट की जाएगी। उसके अलावा ये एक और मेमोरेंडम ऑफ cooperation हुआ है अलरोसा जो जॉइंट स्टॉक कंपनी है उसके बीच में, और council of promotion of export of precious stone and jewellery of India, तो जेम्स एंड ज्वेलरी के बीच में हुआ है। तो ये सब कुछ चीज़ें हैं जो आपको याद रखनी चाहिए। इंपॉर्टेंट चीज़ जरूर याद रखिएगा कि अभी एनुअल जो इंडिया रशिया समिट हुई थी वो एटीन्थ थी, हुई थी st petersburg में। और ये st petersburg जो डिक्लेरेशन है किससे रिलेटेड है, इंडिया रशिया समिट से। इंदिरा एक्सरसाइज इंडिया रशिया के बीच में होती है और हम बहुत ही ज़्यादा चीज़ों से कनेक्टेड हैं। और 2012 से लेके 16 तक अगर आप देखें तो डिफेंस जो इम्पोर्ट किया है हमने सबसे ज़्यादा रशिया से किया है 68 परसेंट, सेकेंड नंबर पे यूएस से किया है 14 परसेंट और थर्ड नंबर पे 7 परसेंट के करीब इसराइल से किया है। तो हमारे अगर जो मेजर defence partner है रशिया है, फिर यूएस है, फिर इसराइल है, फिर और भी बन रहे हैं धीरे धीरे, फ्रांस बन रहा है, साउथ कोरिया बन रहा है, तो ये मेजर है defence partner. फिर एक और चीज़ मैंने बताई अभी आपको, eurasian economic union के पांच मेंबर हैं बी ए आर के के, यानी कि बेलारूस, आर्मेनिया, रशिया, कजाकिस्तान और किर्गिस्तान। तो पांच मेंबर आप याद रखिएगा। ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट थे इंडिया और रशिया के समिट जो एटीन हुई थी उससे related. Thank you for listening, please do like and share.